नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का Academy of Teachers के यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, इस वीडियो में आप लोगों के लिए लेकर के आया हूं एक खुशखबरी जो कि संबंधित है उत्तर प्रदेश के अशासकीय सहायता प्राप्त जूनियर हाई स्कूल के प्रधानाध्यापक एवं सहायक अध्यापक के रिक्त पदों पर चयन संबंधी। मतलब जूनियर हाई स्कूल जो हैं, जो की सहायता प्राप्त हैं, उनमें हाई उनके उनमें प्रधानाध्यापक और सहायक अध्यापक के नियुक्ति के संबंध में नोटिफिकेशन जारी कर चुका है स्कूल शिक्षा बोर्ड। और अब आप लोगों को क्या करना है, तैयारी करनी है। तो इसके लिए कुछ डेट्स दिए गए हैं और मेनली यहाँ पर अगर एलिजिबिलिटी की बात करें तो सहायक अध्यापक के लिए एलिजिबिलिटी का कोई ऐसा वो नहीं है, वो बीएड हों और ग्रेजुएट हों। और प्रधानाध्यापक के लिए जो है यहाँ पर एक बात रखी गई कि पाँच साल का टीचिंग का एक्सपीरियंस हो। तो ये जो है मुख्य ध्यान देने वाली बात है। और यहाँ पर जो है डेट्स की अगर बात करें तो डेट्स के लिए देखिए दोस्तों, विज्ञापन प्रकाशित हो जाएगा अठारह को, ऑनलाइन आवेदन के लिए रजिस्ट्रेशन बाईस से शुरू हो जाएगा और रजिस्ट्रेशन की अंतिम तिथि आठ मार्च होगी। नौ तक जो है आप जो है शुल्क जमा कर सकते हैं और दस तक फॉर्म का प्रिंट ले सकते हैं। इस प्रकार से ये फॉर्म भरने के का प्रोसीजर है। इसके अलावा बात करें कि प्रवेश पत्र जो है, तो प्रवेश पत्र जो है जारी हो जाएगा, पाँच से जारी हो सकता है, ठीक है। और परीक्षा की तिथि जो है वो ग्यारह चार दो हज़ार इक्कीस को जो है जारी की जाएगी। और ये मतलब ग्यारह चार दो हज़ार इक्कीस को सहायक अध्यापक पद के लिए नौ से ग्यारह, साढ़े ग्यारह और प्रधान अध्यापक पद के लिए एक से साढ़े तीन और द्वितीय प्रश्न पत्र का समय साढ़े चार से साढ़े पाँच बजे का रखा जाएगा। ये परीक्षा की तिथि है ग्यारह चार, ग्यारह अप्रैल को जो है परीक्षा होगी। तो इस प्रकार जो है, और आपकी आंसर की जो है वो सोलह चार दो हज़ार इक्कीस को आएगी। तो आप लोग को जो है ज़्यादा समय नहीं है, जल्दी से तैयारी में आप लोग लग जाएं और उसके अनुसार अपनी तैयारी करें। देखिए syllabus की अगर बात करें तो syllabus ये है आपके सामने, इसका स्क्रीनशॉट आप ले सकते हैं। और अगर बात करें कि आ, क्या होना चाहिए तो जैसा कि टीईटी में होता है वैसे यहाँ पर भी है। देखिए हिंदी से संबंधित प्रश्न है, इंग्लिश से संबंधित प्रश्न आएंगे, ये दो भाषाओं से संबंधित है और संस्कृत, तीनों भाषाओं से जो है प्रश्न यहाँ पर पूछे जाएंगे। भाषाओं से प्रश्न पूछे जाने के अलावा खंड ख जो है, मतलब कि खंड ख ग इत्यादि जो हैं, इनमें आपको सिलेक्ट करना होगा। अगर आप लैंग्वेज ग्रुप से हैं, मतलब कि अगर आप कला वर्ग से हैं या सामाजिक ज्ञान वर्ग से हैं तो आपको सामाजिक अध्ययन का पेपर देना होगा। आपका syllabus इस प्रकार से है। ये जो है पूरा का पूरा जो है टेक्स्ट बुक से है, syllabus के बुक से है जो बच्चे पढ़ते हैं दसवीं तक के। और खंड ग जो है ये विज्ञान वर्ग और गणित वर्ग के विद्यार्थियों के लिए होगा। और अंतिम में जो है शैक्षिक प्रबंधन एवं प्रशासन से संबंधित प्रश्न है जो कि सिर्फ प्रधानाध्यापक पद के लिए हैं। तो इस प्रकार से इसका syllabus होगा। आपने syllabus इसका देख लिया है और इसके अनुसार आप तैयारी करें। जल्द ही आपको अन्य अपडेट जो देना होगा वह आपको देंगे।